नमस्कार दोस्तों। दोस्तों, किसी ने क्या खूब कहा है कि फिर से लौट आएंगे तेरी जिंदगी में, अंदाज वही होगा लेकिन किरदार बदल चुका होगा। जी हाँ, ऐसा ही कुछ हो रहा था IAS अफसर बनी अंकिता के साथ, यानी कि UPSC टॉपर रही अंकिता के साथ। यही कोई दोपहर के दो बज रहे थे। अंकिता जो अपने दोस्तों के साथ नालंदा घूमने जाती हैं। दरअसल वह अपने कॉलेज की तरफ से एक प्रोजेक्ट बनाने के लिए नालंदा बिहार गई थी। जब वह वहां पहुंचती हैं तो उसके साथ की एक दोस्त उससे कहती है कि अंकिता, वो देख, वो जो गाड़ी खड़ी है ना, वह इस जिले के डीएम की है। मैं भी उनकी तरह बनना चाहती हूँ, लेकिन मेरे पास इतने पैसे नहीं हैं कि मैं उसकी तैयारी कर सकूं। फिर अंकिता कहती है, यार अगर खुद पर विश्वास हो तो कुछ भी असंभव नहीं। यह कहकर वह दोनों अपना प्रोजेक्ट पूरा करती है और फिर वह कॉलेज के हॉस्टल में चली जाती है। दरअसल अंकिता के पिता अखबार बेचने का काम करते थे और उसकी एक बड़ी बहन थी और उसके घर की स्थिति कुछ खास नहीं थी। एक अखबार बेचने वाला कितना कमा सकता है, महीने के चार से पांच हजार मात्र, और उसमें घर चलाना, बेटियों को पढ़ाना लिखाना और उनकी शादी करने की चिंता, इतनी जिम्मेदारी थी उनके पिता के ऊपर। अंकिता के साथ में उसके गांव के बगल वाले गांव की एक लड़की उसी के हॉस्टल में रहा करती थी। उसका नाम था मोनी। मोनी अंकिता से जलन करती थी क्योंकि अंकिता कॉलेज में हमेशा फर्स्ट आती थी। इसी जलन में मोनी ने अंकिता के बारे में गांव में अफवाह फैला रखी थी कि अंकिता लड़कों के साथ घूमती है और तरह-तरह की गलत अफवाहें फैला रखी थी, जिसका असर अंकिता के पढ़ाई पर भी पड़ने लगा था। क्योंकि जब यह बात उसके पिता को पता चलती है तो वह अंकिता को अपनी बीए की पढ़ाई खत्म करके घर आने को कहते हैं। दरअसल अंकिता का बीए लास्ट ईयर था, इस कारण अंकिता के पिता उसको घर बुलाते हैं और अंकिता बीए के बाद एमए करने को सोचती है, लेकिन उसके सपनों की उड़ान को उड़ने से पहले ही मार देने का प्रयास जारी था क्योंकि उसके पिता उसे घर बुला रहे थे। एक दिन वह क्लास में पढ़ रही होती है, तभी अचानक उस शहर के विधायक का बेटा क्लास में घुसता है और अंकिता को क्लास से बाहर आने को कहता है। अब जब उसका विरोध वहां खड़े प्रोफेसर ने किया तो विधायक के बेटे ने प्रोफेसर को हड़का कर शांत कर, करा देता है और अंकिता को क्लास से बाहर ले जाता है और कहता है कि तू इस साल तो टॉप नहीं करेगी वरना बहुत बुरा होगा। यह कहकर वह चला जाता है। फिर कुछ दिन बीतते हैं तो उसकी दोस्त अंकिता से कहती है कि अंकिता, तुझे पता है उस दिन विधायक का बेटा क्लास में क्यों आया था? और इस पर उसकी दोस्त फिर अंकिता से बताती है कि मोनी के कहने पर विधायक का बेटा तुम्हें हड़काने आया था। वही मोनी जो अंकिता के गांव की लड़की थी। अब यह बात अंकिता अपने घर वालों को भी बताती है तो उसके घर वाले उसकी बात पर विश्वास कर लेते हैं और अब अंकिता अपने परिवार वालों को एमए करने के लिए मना लेती है और बीए का एग्जाम देकर पास हो जाती है।
अब वह उसी कॉलेज में एमए कर रही होती है। जब वह क्लास में जाती है तो वहाँ कुछ सीनियर स्टूडेंट बैठी होती हैं। वह अंकिता को देखकर पहचान कर चली जाती है। दरअसल उन सबको विधायक के बेटे ने भेजा था। जैसे अंकिता कॉलेज की कैंटीन में जाती है और एक टेबल पर बैठ जाती है और फिर वह सीनियर लड़कियाँ कैंटीन में जाती हैं और उसके बगल वाले टेबल पर बैठकर कहती हैं, इस टेबल से उठ जाओ। फिर अंकिता कहती है, इतनी सारी टेबल खाली है, तुम लोग उस पर बैठ जाओ, मैं क्यों उठूं? फिर सीनियर स्टूडेंट कहती हैं, मेरी फ्रेंड आने वाली है, उसकी टेबल है। ऐसा इसलिए हो रहा था क्योंकि उसके कॉलेज में सीनियर रैंकिंग किया करते थे। जी हाँ, सीनियर रैगिंग किया करते थे। अब अंकिता वहाँ से उठ जाती है, लेकिन उठते वक्त अंकिता कहती है कि आज जिसे तुम उठा रही हो, आने वाले समय में तुम मेरे साथ खड़े होने के लिए तरसोगी, मैं तुम्हें जिले की कलेक्टर यानी IAS बनकर दिखाऊँगी और तुम कभी कहोगी कि यह कलेक्टर कभी हमारे साथ बैठा करती थी। फिर वह यह कहकर चली जाती है और अपने हॉस्टल रूम में जाकर बैठती है और सोचती है कि घर, मेरे घर वाले मुझे एमए करने से मना कर रहे थे तो क्या वह UPSC की तैयारी के लिए मान जाएँगे। और ऐसे सोचते सोचते वह सो जाती है। फिर अगले दिन जब वह हॉस्टल से कॉलेज जाती है तो रास्ते में उसे वही लड़कियाँ मिलती हैं और कहती हैं कलेक्टर साहब पधार रहे हैं और रास्ता खाली कर दो। और फिर वह हंसने लगती हैं और वहाँ से चली जाती हैं। अब अंकिता सोचती है कि अगर मैंने UPSC की तैयारी शुरू नहीं की तो मेरा मजाक बनेगा, लेकिन फिर सोचती है कि UPSC की तैयारी के लिए पैसे कहाँ से आएँगे। पिताजी के पास जो पैसे हैं उससे वह दीदी की शादी करेंगे या फिर मुझे पढ़ाएँगे। ऐसे में वह निर्णय लेती है कि अब वह एमए नहीं करेगी। इसके पीछे कई कारण थे। पहली तो यह कि वह सोचती है कि अगर वह कॉलेज में रही तो उसकी तैयारी ठीक से नहीं हो पाएगी, और दूसरी यह कि उसके पिता के पास इतने पैसे नहीं थे कि वह अलग से UPSC की तैयारी कर सके। अब वह पार्ट टाइम जॉब करने के UPSC की तैयारी करना चाह रही थी, जिससे उसकी तैयारी में मदद मिल जाएगी, और अब वह जॉब ढूंढती है। उसे एक ऐसा हॉस्टल मिलता है जहाँ पर एक लड़की की जरूरत, जरूरत होती है और काउंटर पर, यानी कि उसे एक, आ, काउंटर पर एक लड़की की जरूरत होती है हॉस्टल में, उसे वहाँ पाँच हजार रुपए सैलरी मिल रही थी, लेकिन उसने सैलरी की जगह वहाँ फ्री में खाने और रहने का ऑफर लिया। और अब घर से जो फीस एमए कॉलेज के लिए मिल रही थी वह उससे कुछ बुक खरीदती है और सेल्फ स्टडी करती है। कुछ दिन बीतते हैं तो उसके पास फोन आता है कि कॉलेज छोड़ देने से तुम्हारा पीछा थोड़ी ना छोड़ देंगे, ऐसे करके उसे उसके पास दिन के 50 से 100 कॉल आती और वह परेशान होकर पुलिस कंप्लेन करती है। और जैसे ही पुलिस कंप्लेन होती है, फिर उसके पास दूसरा फोन आता है और वह फोन विधायक बेटे का होता है। वह उससे कहता है कि पुलिस कंप्लेन वापस ले लो, नहीं तो तुम्हें शहर में रहने नहीं दूंगा। और फिर फोन कट जाता है। एक तरफ उसका UPSC का प्री एग्जाम नजदीक आ रहा होता है और दूसरी तरफ वह सोच रही थी कि अब वह करे तो क्या करे। लेकिन जैसे ही कुछ दिन बीतते हैं, उसे उस हॉस्टल के जॉब से निकाल दिया जाता है। फिर उसके पास फोन आता है और उसे डराया जाता है कि अगर शहर नहीं छोड़ी तो तुम्हारे चेहरे को बर्बाद कर दूंगा। लेकिन इस बार अंकिता ने वॉइस रिकॉर्ड कर लिया था और वह कंप्लेन करने थाने पहुंचती है। लेकिन इस बार उसकी बात वहां कोई नहीं सुनता और एक कांस्टेबल सिपाही उससे बताता है, कहता है कि बेटा यहाँ तुम्हारी कोई नहीं सुनेगा क्योंकि विधायक बेटे कल शाम को आए हुए थे, वह किसी लड़की के बारे में बातें कर रहे थे, मुझे लगता है कि वह लड़की तुम ही हो। इस बीच उसका UPSC प्रीलिम्स एग्जाम आ जाता है और वह अपने मनोबल और कड़ी परिश्रम के सहारे ही प्री एग्जाम देकर पास हो जाती है। और यह बात वह अपने घर वालों को बताती है तो घर वाले बहुत खुश होते हैं, लेकिन वह अपने साथ घटी हुई घटनाओं का जिक्र नहीं करती। उसके घर वाले समझते हैं कि वह अभी एमए कर रही है। ये घटनाएं लगातार तेजी से हो रही थी, लेकिन अंकिता शहर नहीं छोड़ती है। वह अपने फ्रेंड के घर दो महीने के लिए चली जाती है और किसी तरह से दो महीने रहती है और ऐसे करते करते कुछ महीने और बीत जाते हैं और फिर वह UPSC मेंस का एग्जाम देती है और वहां भी उसे बिना किसी रुकावट के सफलता मिलती है और वह बहुत खुश होती है और अब सोचती है कि मैं IAS बन जाऊंगी तो इन सबको सबक सिखाऊंगा। लेकिन शायद उसकी मुश्किलों का दौर अभी खत्म नहीं हुआ था। विधायक बेटे ने उसे वहां भी खूब परेशान करवाने की ठान ली थी और उसके प्रयास करते हैं उसके प्रयास करते हैं और ऐसे में इंटरव्यू का दिन आ जाता है और वह इंटरव्यू रूम में घुसती है और बातों बातों में अपने साथ घटे इस घटना का जिक्र बोर्ड के सामने करती है और एक लंबी बातचीत होकर इंटरव्यू सुखद तरीके से खत्म हो जाता है और इंटरव्यू बोर्ड के लोग भी अंकिता से खूब प्रभावित होते हैं। अब उसे रिजल्ट का इंतजार था और वह अपने गांव चली आती है और रिजल्ट का दिन भी आ जाता है। जैसे ही शाम होती है UPSC अपना रिजल्ट घोषित कर देता है और वह अपना नाम ढूंढती है और देखती है टॉप 50 में उसका नाम नहीं होता है और उसे लगता है कि उसका सिलेक्शन नहीं हुआ और वो मायूस होने लगती है। लेकिन जैसे ही उसकी नजर पचहत्तरवीं रैंक पर पड़ती है, नाम अंकिता और रोल नंबर मिलाते हुए उसे विश्वास नहीं हो रहा था कि वह IAS बन गई है।
दोस्तों, ऐसी घटनाएं आज भी घटित होती हैं। आज भी कई अंकिता किसी ऐसे बाहुबली या समाज में रह रहे कुछ ऐसे लोगों से लड़ रही हैं जिनके मनोबल और इच्छा शक्ति की जिन्हें जरूरत है। जी हाँ, ऐसी अनेकों अंकिताओं को, अंकिता को मनोबल और इच्छा शक्ति की जरूरत है। यदि आपको उस हर अंकिता का सहारा बनना चाहते हैं आप, तो इस वीडियो को इतना शेयर करें कि हर अंकिता तक ये वीडियो पहुंचनी चाहिए, ताकि अपने मनोबल के सहारे वो समाज में पल रहे ऐसे अराजक तत्व से लड़ सके। मुझे उम्मीद है कि आपको ये अंकिता की आपबीती पसंद आई होगी। अगर थोड़ी भी प्रभावित हुए आप इससे तो प्लीज लाइक का बटन दबाएं, शेयर कर दें, हर अंकिता तक ये वीडियो पहुंचाएं। मुझे उम्मीद है कि आप इस वीडियो को अधिक से अधिक शेयर करेंगे। चलिए, तब तक के लिए धन्यवाद। नमस्कार।